Good morning all of you दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईआईटी जेई और neet 2020 exam को लेकर के जो सबसे बड़ी अपडेट आ रही है। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं कि आज हम लोग इस वीडियो में किस किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। आज हम लोग जो सबसे बड़ी अपडेट आ रही है, आईआईटी nta के तरफ से यह अपडेट आई है कि आईआईटी के डेट में एक्सटेंशन हो सकता है। तो इस बारे में हम लोग देखेंगे कि किस बेसिस से कहा जा रहा है। दूसरा है कि आपके नीट के जो एग्ज़ाम होने हैं सितंबर मंथ में, तो इसके एडमिट कार्ड की डेट आ चुकी है। तो एडमिट कार्ड कब और किस तरह से आएगा, आपको एडमिट कार्ड के साथ आपको कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे, क्या-क्या इस बार स्पेशल ज़रूरी है, किस एसओपी को आपको फॉलो करना होगा कि आपका एग्ज़ाम जो है सही से हो, एग्ज़ाम आपका छूटे नहीं। साथ ही हम लोग जो देखने वाले हैं अभी जो आईआईटी के एग्ज़ाम में परिवर्तन की बात कही जा रही थी उसको लेकर के बात करने वाले हैं। और आईआईटी में एडमिशन के विषय में जो इस बार सबसे बड़ी अपडेट आ रही है, जो hrd ministry की तरफ से खुद से यहाँ पे संबोधन करके ट्वीट करके बताया गया है कि इस बार आईआईटी के एडमिशन में nta के तरफ से भी बताया गया है कि आईआईटी के एडमिशन में इस बार छात्रों को बहुत सारी छूट दी जा रही है। तो उन तमाम बातों को आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो में अंत तक बिल्कुल बने रहें और वीडियो को पूरा देखें। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे इन्फॉर्मेशन लाते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं कि आईआईटी के छात्रों के लिए जो आईआईटी अभी कंप्लीट करने वाले हैं उन छात्रों के लिए बहुत अच्छी खबर है कि आईआईटी धनबाद के जो 16 छात्र हैं उनको तेईस-तेईस लाख रुपये के पैकेज के अनुसार अभी तेईस-तेईस लाख पैकेज के अनुसार उन्हें अभी अपॉइंटमेंट मिला हुआ है। तो ये देख सकते हैं कोरोना के काल में और लॉकडाउन के काल, काल में भी अभी आईआईटी के छात्र, हमारे देश के आईआईटी के छात्र अभी अच्छे प्रदर्शन कर रहे हैं। और उन्होंने देख सकते हैं इसमें क्या कहा है, आगे देख सकते हैं आईआईटी आईएमएस के 2021 बैच के छात्र छात्राओं के लिए कोरोना के कारण कैंपस बंद रहने के बाद भी अच्छी खबर है। संस्थान के छात्रों को जुलाई से ही नौकरी के लिए पीपीओ यानी प्री प्लेसमेंट ऑफर मिलना शुरू हो गया था। अमेजन कंपनी ने 16 छात्रों का चयन कर पीपीओ देने की घोषणा की। चयनित छात्रों को तेईस-तेईस लाख रुपए के पैकेज का ऑफर किया गया। इसमें math and computer, computering, computer science engineering, dual degree computer science के छात्र शामिल रहे थे। अब तक संस्थान के 27 छात्रों को नौकरी का ऑफर मिलने की बात कही जा रही है। बताते चले कि विधिवत रूप से 1 दिसंबर से 2021 बैच के छात्र छात्राओं का कैंपस प्लेसमेंट शुरू होगा। फिर से देख सकते हैं अभी दिसंबर से बात कही जा रही थी कि सभी जो यहाँ पे जो आईआईटी इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ के जो छात्र हैं उनके प्लेसमेंट शुरू होंगे। तो यहाँ से कह सकते हैं कि जो आईआईटी के छात्र हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंटर्नशिप दे रहे हैं। आगे देखते हैं जो हमारी दूसरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसे देखते हैं।
दूसरा सबसे बड़ा UPDATE है आईआईटी छात्रों के लिए कि आईआईटी मद्रास जो है वो अभी ऑफर कर रहा है online advance certification in software engineering for cloud. Cloud के बारे में यहाँ पे जानते होंगे आप सब। क्लाउड पे यहाँ पे जो ऑनलाइन यहाँ पे एडवांस सर्टिफिकेशन की कोर्स की आईआईटी मद्रास चला रही है, तो आप इस पे जो भी आईआईटी के छात्र हैं वो इसे वीडियो माध्यम से देख सकते हैं। तीन हंड्रेड, थ्री हंड्रेड घंटे का three hour, three hundred hours के ये ऑनलाइन वीडियो लर्निंग सेशन है। इसमें आपको ऑनलाइन आपको ई सर्टिफिकेट प्रदान किया जाता है जिसका वैल्यू बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि आईआईटी मद्रास से मिला रहता है आपको। ये देख सकते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स के माध्यम से आपको ये सर्टिफिकेट प्रदान किया जाता है। इसमें बहुत सारी कंपनीज़ का इंक्लूडेशन रहता है। तो आप अगर करना चाहते हैं ऑनलाइन कोर्स और आपके जो फ्रेंड्स हैं करन-, करने वाले हैं उनको आप इन्फॉर्म करके बता सकते हैं। अब हम बात करते हैं जो हमारे सबसे इम्पोर्टेंट मुद्दा आईआईटी और neet exam को लेकर के है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं इस बार यहाँ पे ये UPDATE देख सकते हैं 24 जुलाई का है। एनआईटी और आईआईटी में इस साल आवेदन प्रक्रिया में होगा बदलाव, शिक्षा मंत्री ने ट्वीट करके यह दिया है जवाब। इसमें क्या कहा गया है वो आपको देखना इंपॉर्टेंट है। नई दिल्ली से ये खबर है। आईआईटी प्रवेश परीक्षा होती है IIT jee ने कक्षा 12 के अंकों के मानदंड को इस साल के लिए हटाने के बाद अब केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि एनआईटी और सभी केंद्रीय रूप से वित्त पोषित तकनीकी संस्थान यानी कि सीएफटीआई के लिए भी इसका पालन करने की फैसला कर दिया है। आप सब जानते हो कि ट्वेल्व में 75% को हटाने का फैसला रमेश पोखरियाल निशंक जी ने केवल और केवल IIT jee के लिए किया था, लेकिन अब आईआईटी के साथ साथ नीट और सीएफटीआई के लिए भी इन्होंने यह फैसला कर दिया है। शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक जी ने एनआईटी और सीएफटीआई में स्नातक पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए इस साल नए माप प्रवेश मानदंडों का ट्वीट किया है। और ट्वीट आप देख सकते हैं आगे यहाँ पे, ये यहाँ पे ट्वीट एएनआई का है, इसे आप देख सकते हैं और ऑफिशियल साइट पर जा करके आप देख सकते हैं ट्वीट रमेश पोखरियाल निशंक जी का। अब हम देखते हैं एग्ज़ाम्स के। दोस्तों हम अब आईआईटी एग्ज़ाम जो आपका एक्सटेंड करने की बात कही जा रही है एग्ज़ाम डेट में, उसको देखने से पहले हम देख लेते हैं कि आपका जो नीट का ADMIT CARD है उसके बारे में। नीट के ADMIT CARD जो है आपका है वो टू ट्वेंटी के लिए, ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए अगस्त 29 को रिलीज्ड होगा, ये डेट देख सकते हैं। क्योंकि आगे इसमें लिखा गया है कि आपके जो नीट के एग्ज़ाम डेट है, nta ने अनाउंस किया, the National Testing Agency has announce the new NEET 2020 admit card release date. Earlier the original date was March 27, पहले यह ADMIT CARD आने का डेट था मार्च 27, लेकिन कोरोना के कारण या पेंडेमिक के कारण आ नहीं पाया, रिलीज नहीं हो पाया। लेकिन अब यहाँ पे जो यहाँ पे nta के द्वारा संभावना बताया गया कि आपका 28 अगस्त और 29 अगस्त के दिन आपका ADMIT CARD आ सकता है, आ सकता है नहीं, nta के द्वारा बताया गया तो आपका ADMIT CARD 100% इसी दिन ही पब्लिश किया जाना जाएगा। अब ये कंफर्मेशन डेट नीट वाले छात्रों के लिए आ चुका है। अब ADMIT CARD के साथ आपको जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन nta के द्वारा दिया गया है वो आपको फॉलो करने होंगे। देख सकते हैं things to be carry, things to carry in the examination centres. NEET के ADMIT CARD को आपको ले जाना होगा, साथ में आपको पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए, valid ID proof, Aadhaar card या ये सब चाहिए। साथ ही जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कि आपको गार्जियन सिग्नेचर, Guardian signatures on NEET 2020 admit card is compulsory. ये आपको गार्जियन के सिग्नेचर्स कंपलसरी होंगे। NTA will send a soft copy of the admit card on the registered email ID. आप के ईमेल आईडी पर खुद जो nta है वो एडमिट कार्ड सेंड करेगा। फिर students need to take a NEET admit card download. अब आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा। अब हमने बताया आपको क्या क्या है, तो कंपलसरी होगा आपके गार्जियन का साइन और आपको जो डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है। अब हम देखते हैं आपकी IIT JEE के एग्ज़ाम के बारे में nta ने जो कहा है कि एग्ज़ाम डेट एक्सटेंड होगा, तो क्या कहा है वो देखते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे साफ तौर पे लिखा है कि NTA JEE Main 2020 exam date may change again, no reason here. आपको रीजंस देखना होगा यहाँ पे किस कारण से कहा जा रहा है। चूँकि NTA 2020 joint entrance examination 2020 mains exam waiting period may be extended further, ये एक्सटेंड हो सकता है। The ministry of human resource development MHRD has asked the national testing agency to intervene in the issue. इसमें सीधे तौर पे जो हमारे hrd minister MHRD मंत्रालय है, जो हमारे रमेश पोखरियाल निशंक जी हैं, उन्होंने सीधे तौर पे nta को कहा है कि आप इस जो मैटर है इस पे हस्तक्षेप कीजिए और फाइनल डिसीजन दीजिए। तो इस पे देख सकते हैं आगे इस पे कहा गया है the joint entrance exam further MHRD ask national testing agency extension day may come soon. अब देख सकते हैं सीधे तौर पे यहाँ पे कह दिया गया है कि जो एक्सटेंशन का डेट है कब तक एक्सटेंड किया जाएगा ये बहुत जल्द ही अनाउंस कर दिया जाएगा।